नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। दोस्तों, वीडियो में आज हम बात करेंगे सिक्किम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सिक्किम भारत के पूर्वोत्तर भाग में स्थित एक पर्वतीय राज्य है। सिक्किम का आकार एक अंगूठे की तरह है और इसकी स्थापना की बात करें तो 16 मई 1975 को ये स्थापित हुआ। सिक्किम की राजधानी व यहाँ का सबसे बड़ा नगर गंगटोक है। सिक्किम भारत का दूसरा सबसे छोटा राज्य है और इसका क्षेत्रफल सात हजार छियानवे वर्ग किलोमीटर है। सिक्किम जनसंख्या के मामले में भारत का सबसे छोटा राज्य है। तिब्बती भाषा में सिक्किम को चावल की घाटी कहा जाता है। सिक्किम में कुल चार जिले हैं, उनका नाम पूर्वी सिक्किम, पश्चिमी सिक्किम, उत्तरी सिक्किम और दक्षिणी सिक्किम है। सिक्किम में सड़कों की लंबाई दो हजार तीन सौ तिरासी किलोमीटर बस इतनी ही है। यहाँ रेल और हवाई सेवा नहीं है। दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी कंचनजंगा सिक्किम के उत्तरी पश्चिम भाग में Nepal की सीमा पर है। साफ सुथरा होना, प्राकृतिक सुंदरता और राजनीतिक स्थिरता के कारण सिक्किम भारत में पर्यटन का प्रमुख केंद्र बना हुआ है। सिक्किम का मौसम हमेशा सुहाना रहता है। सिक्किम के पश्चिम में Nepal, उत्तर तथा पूर्व में चीनी तिब्बत क्षेत्र, दक्षिण पूर्व में Bhutan तथा दक्षिण में भारत का राज्य पश्चिम बंगाल है। लिम्बू, लेप्चा और भूतिया यहाँ के मूल निवासी हैं। नेपाली और तिब्बती भी यहाँ बसे हुए हैं। नेपाली यहाँ की प्रमुख भाषा है। इसके अलावा अंग्रेजी और हिंदी भी यहाँ पर बोली जाती है। दोस्तों, सिक्किम घने वनों से घिरा है। यहाँ साल और सेमल के वृक्षों की सघनता है। भारत में बड़ी इलायची का सबसे अधिक उत्पादन सिक्किम में ही होता है। प्रदेश का अधिकतर हिस्सा खेती कृषि के लिए अनुपयुक्त है। इसके बावजूद कुछ ढलान को खेतों में बदल दिया गया है और पहाड़ी तरीके से खेती यहाँ पर की जाती है। मक्का, चावल, गेहूं, अदरक, संतरा आदि यहाँ की खेती मानी जाती है। पीलिंग, गंगटोक, युक्सम, मंगन, जोरियंग, गोजिया सॉरी गोजिक, नामची यहाँ के बड़े शहर हैं। सिक्किम में तीस्ता नदी तथा उसकी सहायक नदियां बहती है। आठ पहाड़ी दर्रे सिक्किम को तिब्बत, Bhutan और Nepal से जोड़ते हैं। हिंदू व बौद्ध यहाँ का प्रमुख धर्म है। फुटबॉल व क्रिकेट यहाँ के लोकप्रिय खेल माने जाते हैं। सिक्किम उच्च न्यायालय देश का सबसे छोटा उच्च न्यायालय है। सोमगो लेक एक किलोमीटर लंबी अंडाकार की आकृति में फैला एक पवित्र झील है, जहां फूल और पक्षियों की अद्भुत प्रजातियों के साथ साथ लाल पांडा भी मौजूद है। 14,200 फीट की ऊंचाई पर बसा भारत चीन की सीमा पर नाथुला दर्रा एक प्रसिद्ध और अद्भुत जगह है, जहां पर आपको घूमने कभी न कभी अपने जीवन में जरूर जाना चाहिए। अगर आपको बर्फ से ढकी पहाड़ियां, अल्पाइन की छोट मोटी लकड़ी से ढके रेलिंग, स्लोप्स, सीधी चढ़ाई वाली चोटियां, तंग घाटियां, बर्फ से ढका इलाका और आकाश छूती पर्वत की चोटियां देखनी पसंद है तो आपको एक बार सिक्किम की यात्रा जरूर करनी चाहिए। तो आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।